उन्नीस अगस्त सावन का अंतिम सोमवार, इस दिन चार सफेद चीजों से करे शिवलिंग का अभिषेक, सभी कष्ट होंगे दूर। दोस्तों, सावन का पांचवा और अंतिम सोमवार उन्नीस अगस्त को है। सावन के इस अंतिम सोमवार पर काफी शुभ योगों का निर्माण हो रहा है। इस दिन पूर्णिमा के साथ साथ रक्षाबंधन भी है। साथ ही इस दिन सर्वार्थ सिद्धि योग, शोभन योग, रवि योग और श्रवण नक्षत्र का दुर्लभ संयोग बन रहा है। वहीं सावन के आखिरी दिन भी सोमवार पड़ने से इसकी महत्ता काफी बढ़ जाती है। ऐसा दुर्लभ संयोग पूरे नब्बे साल बाद बन रहा है। तो ऐसे में इस शुभ दिन आप भगवान शिव को प्रसन्न करना चाहते हैं तो उनका अभिषेक इन चार सफेद चीजों से अवश्य ही करें। मान्यताओं के अनुसार इस दिन भगवान शिव का अभिषेक इन चार सफेद चीजों से करने पर व्यक्ति को कई गुना अधिक लाभ प्राप्त होते हैं। साथ ही व्यक्ति की सभी मनोकामनाएं भी पूर्ण होती हैं। आइए जानते हैं कि अंतिम सोमवार पूर्णिमा के दिन किन चार सफेद चीजों से भगवान शिव का अभिषेक करना होगा सर्वश्रेष्ठ फलदायी। नंबर एक पे है दूध से करें भगवान शिव का अभिषेक। उन्नीस अगस्त सोमवार पूर्णिमा के दिन भगवान शिव का अभिषेक दूध से करना अति उत्तम माना जाता है। कहते हैं अगर किसी के परिवार में कलेश ज्यादा रहता है तो दूध चढ़ाने से घर में शांति रहती है। आपके कार्यस्थल पर भी ऐसा कोई माहौल बना हुआ है तो आप भी दूध से शिवलिंग का अभिषेक अवश्य करें। साथ ही कहा जाता है कि इस दिन शिवलिंग का दूध से अभिषेक करने पर श्रेष्ठ संतान की प्राप्ति होती है। नंबर दो, दही से करें भगवान शिव का अभिषेक। मान्यताओं के अनुसार अगर कोई व्यक्ति इस दिन भगवान शिव का दही से अभिषेक करता है तो उसके काम में आ रही सभी समस्याएं समाप्त हो जाती हैं। साथ ही आपके कार्य जो अधूरे थे वे भी पूरे होने लगते हैं। इसलिए दही से भगवान शिव का अभिषेक करने से व्यक्ति को सुख और समृद्धि की प्राप्ति होती है। साथ ही विशेष धनागमन के योग भी निर्मित होते हैं और पति पत्नी का रिश्ता और भी मजबूत हो जाता है। नंबर तीन, चीनी से करें शिवलिंग का अभिषेक। भगवान शिव का अभिषेक आप सिर्फ चीनी से भी कर सकते हैं या आप दूध में चीनी मिलाकर के भी महादेव का अभिषेक कर सकते हैं। ऐसी मान्यताएं हैं कि जो व्यक्ति भगवान शिव का अभिषेक चीनी से करता है वह विद्वान बनता है। साथ ही व्यक्ति की बुद्धि काफी तेज हो जाती है और जीवन में अचानक धनागमन के योग बनते हैं। नंबर चार, मक्खन से करें शिवलिंग का अभिषेक। दोस्तों, उन्नीस अगस्त सावन का अंतिम सोमवार, इस दिन पूर्णिमा भी है। ऐसी मान्यता है कि जो व्यक्ति इस दिन भगवान शिव का मक्खन से अभिषेक करता है उन्हें संतान सुख मिलता है। यदि किसी को संतान प्राप्ति में बाधा आ रही है तो उन्हें सावन के सोमवार पर भगवान शिव का मक्खन से अभिषेक अवश्य करना चाहिए। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूं कि आज की यह जानकारी भी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव अवश्य लिखें। धन्यवाद।